देख रहे हैं Agnipath, मैं हूं आपके साथ Shreya Shukla. corona के बढ़ते मामलों के बीच में देश की मोदी सरकार और योगी सरकार अलर्ट मोड पर आ गई है। यूपी जैसे बड़े राज्य में corona को आने का जो संदेश अंदेशा है उसको लेकर तैयारियां जोरों पर हैं और फिर से इन तैयारियों को परखने के निर्देश भी दिए गए हैं। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने राज्य में भीड़ भाड़ वाले स्थानों पर लोगों को मास्क पहनने के लिए जागरूक करने और संक्रमण के लिए हर मामले की जीनोम सीक्वेंसिंग के निर्देश दिए हैं। प्रदेश की स्थिति की समीक्षा की गई है और आवश्यक दिशा निर्देश दिए गए हैं। जमीनी सच्चाई ये भी है कि अब जांच शुरू हो गई है तो मामले भी सामने आने शुरू हो गए हैं। अगर हम उत्तर प्रदेश की बात करें तो गोंडा में तीन मामले सामने आए हैं। सी एम ने साफ तौर पर कहा है कि हमें सतर्क रहने की जरूरत है, घबराने की नहीं बल्कि सतर्कता और सावधानी बरतने की आवश्यकता है। संक्रमण से बचने के लिए कोविड प्रोटोकॉल का कड़ाई से पालन करना होगा। अस्पतालों, बस, रेलवे स्टेशन, बाजारों जैसे भीड़भाड़ वाले सार्वजनिक स्थानों पर मास्क लगाए जाने के बारे में लोगों को जागरूक करना होगा। सरकार के तरफ से तो ये सारे प्रयास हैं, पर हमारी आपकी क्या जिम्मेदारी है, हम इससे मुकाबले के लिए कितना तैयार हैं, ये खतरा कितना है या कितना होगा, ये भी समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये अगर हम नहीं समझेंगे तो मामले की या इस बीमारी की गंभीरता को हम नहीं समझेंगे। और अगर पड़ोसी देश की बात करें, चीन की बात करें, तो वहाँ के हालात आपसे छिपे नहीं हैं। जिस तरह के फुटेज सामने आ रहे हैं, जिस तरह के वीडियो सामने आ रहे हैं, वो काफ़ी दिल दहलाने वाले हैं। अब ये भी जानने की कोशिश करेंगे हम आज कि क्या जिस तरह की स्थिति चाइना में हो गई है, क्या पूरे दुनिया को उससे अलर्ट रहना है और ख़ासतौर पर हमारे देश को उससे अलर्ट रहना है, बिल्कुल भी लापरवाही नहीं बरतनी है, क्योंकि देखा यह गया है कि ये बीमारी बहुत तेज़ी से फैलती है, चाहे वो पहली वेव हो देश के अंदर या दूसरी वेव हो, दोनों ही बार ये देखा गया था कि इसमें जो संक्रमण दर है वो एक समय के बाद काफ़ी तेज़ी से फैलती है। अब ये भी जानना ज़रूरी है कि क्या हम आप सब अब इम्यून हो गए हैं या हमारा इम्यूनिटी सिस्टम बहुत अच्छा हो गया है, या इसके अलावा हमें ये भी जानना होगा कि क्या हम लोगों ने जो डोज ली है वो कितनी प्रभावी है, क्या बूस्टर डोज की आवश्यकता है और कितनी आवश्यकता है, और दो फीट की दूरी मास्क है ज़रूरी का जो स्लोगन है वो अब दोबारा से कितना ज़रूरी हो गया है इस तरह की चाइना से खबरें आने के बाद।
और चाइना में ऐसे हालात पैदा क्यों हुए, ये एक बहुत बड़ा विषय है। क्या चाइना में लापरवाही बरती गई या फिर चाइना में जिस तरह की सेंसरशिप लागू है कि खबरों को बाहर ना जाने देना, ये उसका नतीजा है कि उसने अपनी कोई तैयारी नहीं की, दुनिया को सतर्क नहीं किया और ये वैश्विक समस्या है, ये वैश्विक बीमारी थी। क्या चीन इसका मुजरिम है? जी हाँ, बिल्कुल, उसके यहाँ से ही ये बीमारी पनपी, फैली, पूरी दुनिया में गई और आज भी जो उसके क्रियाकलाप हैं वो बिल्कुल वैसे ही हैं जैसे पहले थे। यानी कि वहाँ की स्थिति जब बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई, जब हमने तस्वीरों में देखा कि लाशों की लाइनें लगी हुई हैं, लाशें बिखरी हुई हैं तमाम जगह पर और मरीजों के हालत ख़राब हैं, वहाँ पर क्या अभी तक के जो मेडिकल जो उपकरण या उपक्रम होने चाहिए थे उनको किया गया कि नहीं किया गया, ये भी हम समझेंगे ताकि हम भी, आप भी, सब लोग सीख ले सकें। इसके लिए मेरे साथ डॉक्टर्स का पैनल है जिनसे मैं चर्चा करूंगा, ये जानने की कोशिश करूंगा, खुद भी समझने की कोशिश करूंगा कि आखिरकार इस बीमारी के संभावित हमले से हम कैसे बच सकते हैं और दूसरी ये बात कि हमें कितना सजग रहना चाहिए, कितना डरना चाहिए और कितना जागरूक होना चाहिए। लेकिन सबसे पहले मैं कुछ रिएक्शंस आपको सुनाऊंगा, उसके बाद हम इस गंभीर चर्चा को शुरू करेंगे।
के दुनिया के दूसरे हिस्सों से खबरें आ रही हैं, उनको लेकर के उत्तर प्रदेश सरकार सतर्कता के साथ आगे बढ़ रही है। हमने ऐसे सभी स्थल जहां भीड़ भाड़ वाले हैं वहां कोविड का प्रोटोकॉल पालन किए जाने के लिए सलाह जारी की है, एडवाइजरी जारी की है। और जितने भी हमारे हॉस्पिटल्स हैं उसमें कोविड को लेकर जो हमारे आई सी यूज़ थे उनको सक्रिय किया जाए, उनको ठीक किया जाए, हमारे जो ऑक्सीजन प्लांट्स हैं उनको सुचारू रूप से चालू रखा जाए और जितने भी हॉस्पिटल्स में कोविड को लेकर के पहले जो तैयारियां थीं उनको पुनः हम पूरा करके करेंगे और हर स्थिति से निपटने के लिए हमारी सरकार तैयार है।
corona को लेकर के अपनी सुविधा से भारतीय जनता पार्टी काम न करे। भारतीय जनता पार्टी को जनता को सही आंकड़े और सही जानकारी देनी चाहिए। अगर बीमारी गंभीर है तो बीमारी गंभीर की सूचना भी और जानकारी भी ठीक सरकार को देना चाहिए।
तो ये कुछ रिएक्शंस थे जिसमें सियासी रिएक्शंस भी सामने आए, लेकिन बीमारी में सियासत काम नहीं करती है, बीमारी में काम करता है जो आपकी तैयारियां होती हैं। जिस तरह से देश में अब मॉक ड्रिल करने की तैयारी की जा रही है कि पूरे अस्पतालों में, पूरे देश के अस्पतालों में, उत्तर प्रदेश के अस्पतालों में एक पूरी ड्रिल की जाए, क्योंकि इससे पता चलेगा कि हम कितने तैयार हैं, चाहे वो पी पी किट हो या फिर वेंटिलेटर्स हों, ये कितने काम कर रहे हैं, कितने कारगर हैं। क्योंकि जब सेकेंड वेव आई थी उससे पहले वेंटिलेटर्स को लगाया गया था, हॉस्पिटल्स को तैयार किया गया था, क्या अभी भी हम उसी मोड में हैं? ये भी जानना ज़रूरी होगा। मेरे साथ तमाम गेस्ट जुड़े हुए हैं, मैं सबसे पहले तो उनसे आपका परिचय करा दूं। डॉक्टर रजनीश हैं, चिकित्सक हैं वेदांता के। Doctor Piyali Bhattacharya child specialist P G I की हैं। डॉक्टर रमा श्रीवास्तव हैं जो कि पूर्व अध्यक्ष I M A Lucknow हैं। डॉक्टर डी के गुप्ता निदेशक फेलिक्स हॉस्पिटल नोएडा से जुड़े हुए हैं और डॉक्टर मणिंद्र अग्रवाल आई I T Kanpur से जुड़े हैं। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले मैं प्रोफेसर मणिंद्र अग्रवाल के पास चलूंगा। डॉक्टर साहब, क्षमा कीजिएगा, प्रोफेसर साहब ये बताइए कि ये जो पूरी अब नई वेरिएंट की रिपोर्ट्स आ रही हैं वो हिंदुस्तान के लिए कितनी खतरनाक है? आपकी रिसर्च में, आपकी स्टडी में क्या सामने आया है? आपने जो पहले दो वेव के लिए जो प्रेडिक्शंस किए थे वो भी सही निकले थे। अब ये थर्ड वेव को लेकर जिस तरह से चाइना की जो तस्वीरें हैं उसको देखकर बहुत सारे लोग सशंकित हैं कि क्या ये दोबारा से इस तरह की स्थिति हिंदुस्तान में होने वाली है, तो आपकी रिसर्च क्या कहती है?
आया है अभी तक मैंने कई देशों में इसके बारे में स्टडी की है कि किसी देश में कितना corona फैलेगा, कितना तेजी से फैलेगा, ये निर्भर करता है नेचुरल इम्यूनिटी कितनी है वहाँ की जनसंख्या में। नेचुरल इम्यूनिटी आती है जब हम एक बार पहले इन्फेक्ट हो जाते हैं, उसके बाद जो इम्यूनिटी शरीर में आती है। तो चाइना में क्योंकि जीरो कोविड पॉलिसी वो लोग फॉलो कर रहे थे, इसलिए वहाँ पे नेचुरल इम्यूनिटी बहुत ही कम स्तर की थी। मेरे आकलन के अनुसार पाँच प्रतिशत भी नहीं थी अक्टूबर के महीने में। और इसीलिए जब उन्होंने सारे रिस्ट्रिक्शन हटा दिए तो अचानक से बड़ी तेजी से corona फैलने लगा। कुछ अन्य देश हैं जहाँ पे नेचुरल इम्यूनिटी चाइना जितनी कम तो नहीं, लेकिन फिर भी थोड़ा कम है, सत्तर अस्सी प्रतिशत तक है, जैसे जापान, अमेरिका और कुछ अन्य देश, वहां भी हम देख रहे हैं संख्या थोड़ी बढ़ रही है। अब भारत पे आते हैं तो भारत पे मेरे आकलन के अनुसार अठानवे प्रतिशत से अधिक जनसंख्या के अंदर नेचुरल इम्यूनिटी है इस समय। तो मुझे नहीं लगता कि इस यहाँ कोई लहर आने वाली है। ये नया वेरिएंट जो भी है, इसका कोई विशेष असर नहीं होगा।
जी आ, प्रोफेसर साहब, लेकिन ये बताइए कि जो वेरिएंट चेंज हो रहा है, जो आपकी स्टडी में जो बी एफ सेवन वेरिएंट की बात की जा रही है वो कितना घातक है? क्योंकि चाइना का मैं फिर से जिक्र कर रहा हूं, क्योंकि चाइना को देखकर ही सब लोग अलर्ट मोड पर आ गए हैं, तो वो कितना घातक है? क्योंकि कुछ जगह ये भी कहा जाता है कि इस पर जो इंजेक्शन लगाए गए हैं उसका बहुत ज़्यादा असर नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये बार बार अपना एक सामान्य भाषा में कहा जाए तो रूप बदल रहा है ये।
देखिए, रूप तो बदलता ही रहता है वायरस अपना, और वैक्सीन जो है वो कुछ वेरिएंट के खिलाफ ज़्यादा काम करती हैं, कुछ के खिलाफ कम, लेकिन वैक्सीन ये अवश्य अभी भी काम कर रही है कि अगर आपको इन्फेक्शन हो भी जाता है तो ज़्यादा घातक नहीं होगा। और आप देखें कि हमारी जनसंख्या में लगभग सबको दो डोजेस वैक्सीन के लग ही चुके हैं, कम से कम एडल्ट्स को, तो वो भी ये दर्शाता है कि हमारे यहाँ नए वेरिएंट का भी कोई विशेष असर नहीं होने वाला।
जी, आपको लगता है कि थर्ड वेव हिंदुस्तान में नहीं आएगी? आपकी स्टडी, आपकी रिसर्च ये कहती है।
एक्चुअली थर्ड वेव तो इस साल के शुरू में आ चुकी है ओमिक्रॉन की वजह से, फोर्थ वेव नहीं आएगी।
जी अच्छा, फोर्थ वेव नहीं आएगी,
जी
मतलब जो आपकी स्टडी है, जो आप लोगों ने रिसर्च की है, उसके मुताबिक हमको फोर्थ वेव का सामना नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि सब लोग सशंकित हैं और आपकी स्टडी को पूरे हिंदुस्तान ने सुना, पढ़ा, देखा, तो उससे जो आप बात बताते हैं तो थोड़ी लोगों को राहत मिलती है कि फोर्थ वेव नहीं आएगी।
जी
ये बताइए डॉक्टर साहब।
जी हाँ, अधिक जी अधिक से अधिक हो सकता है, जैसे जुलाई अगस्त में एक थोड़ा सा संख्या बढ़ी थी फिर कम हो गई, उसी प्रकार हो सकता है, इससे अधिक मुझे नहीं लगता कुछ होगा।
जी डॉक्टर साहब, आपकी स्टडी का जो आधार रहता है वो क्या रहता है, कैसे आप लोग स्टडी करते हैं?
इसका एक मैथमेटिकल मॉडल है, बारह सूत्रा उसका नाम है, और ये मैथमेटिकल मॉडल एक किस प्रकार से संख्या बढ़ रही है या घट रही है उसके आधार पर निर्धारित करता है कि ये कौन से पैरामीटर्स हैं, उनकी वैल्यू क्या है जिसकी वजह से इन्फेक्शन इस प्रकार से फैल रहे हैं, और फिर उनके आधार पर वो प्रेडिक्शन करता है।
जी बिल्कुल। चलिए मैं डॉक्टर रजनीश का रुख करता हूं। डॉक्टर रजनीश, ये बताइए कि इस फोर्थ वेव की अगर बात करें, जैसे प्रोफेसर साहब ने कहा कि एक थर्ड वेव तो आ चुकी है हल्की सी, इस बार जो फोर्थ वेव की बात की जा रही है या जिस तरह से हम लोग आशंका जाहिर कर रहे हैं कि फोर्थ वेव आएगी, वेरिएंट, नया वेरिएंट आ गया है, नए वेरिएंट ज़्यादा खतरनाक है, ज़्यादा लोगों को संक्रमित कर रहा है, तो कितना डरने की ज़रूरत है और क्या क्या तैयारियां करने की ज़रूरत है?
जी देखिए, जो नया वेरिएंट है बी एफ सेवन, ये खतरनाक है क्योंकि इसमें एक म्यूटेशन है वायरस के स्पाइक प्रोटीन में, जिसकी वजह से इसकी इन्फेक्शियसनेस बढ़ गई है। मतलब ये लोगों में बहुत जल्दी फैल रहा है। इसकी आर वैल्यू आर वैल्यू वो वैल्यू होती है कि एक मरीज कितने लोगों को इन्फेक्ट कर सकता है, तो ये लगभग दस से अट्ठारह है। मतलब हर एक पेशेंट दस से अट्ठारह लोगों को इन्फेक्ट कर रहा है, जो कि ओमाइक्रॉन में R value one to five थी। तो ये मतलब ओमाइक्रॉन के भी कंपैरिजन में तीन गुना ज़्यादा इन्फेक्शियस है। तो इसलिए रैपिडली स्प्रेड हो रहा है, तेज़ी से बढ़ेगा। और इसमें जो इंक्यूबेशन पीरियड है वो भी थोड़ा कम है, मतलब जल्दी से फैल रहा है। बट खास बात यह है कि इसकी सीवियरिटी ज़्यादा नहीं है। तो जैसे ओमाइक्रॉन हमने थर्ड वेव में देखा इंडिया में, हम लोग के पास मतलब बहुत लोग इन्फेक्ट हुए, बट सीरियस केसेस इतने नहीं आए, हॉस्पिटलाइजेशंस इतने ज़्यादा नहीं हुए थर्ड वेव में, डेथ्स इतनी ज़्यादा नहीं हुई। तो होपफुली ये भी उतना ही सीवियर है, इसमें सीरियस केसेस नहीं आने चाहिए। बाकी जैसा डॉक्टर साहब ने बोला कि हमारे कंट्री और चाइना में एक बहुत बड़ा डिफरेंस है कि चाइना में जो वैक्सीनेशन कवरेज है वो इतनी अच्छी नहीं है। हमारे यहाँ लगभग अठासी परसेंट लोग दोनों डोज ले चुके हैं और ऑलमोस्ट पचानवे परसेंट लोग एक डोज एटलीस्ट लिए हुए हैं। दूसरा, हम लोग क्या ज़्यादातर जो पॉपुलेशन है वो नेचुरली उससे वायरस से इन्फेक्ट हो चुकी है, तो हमारे पॉपुलेशन में इस समय हाइब्रिड इम्यूनिटी, मतलब वैक्सीन की इम्यूनिटी भी है प्लस डिजीज़ की इम्यूनिटी भी है। तो इसकी वजह से जो इंडियन से ज़्यादा प्रिपेयर्ड हैं compare to other countries China. एक और फैक्टर है जो ये बी एफ सेवन वेरिएंट है, ये और बहुत सारे देशों में मिला है, बट बाकी देशों में इतना प्रॉब्लम्स नहीं क्रिएट कर रहा है जितना कि चाइना में कर रहा है। तो इसका एक कारण जो चाइना की ज़ीरो कोविड पॉलिसी है वो भी है, क्योंकि चाइना में क्या है कि जो वहाँ की पॉपुलेशन है वो एक्सपोज नहीं हुई, जैसे ही वहाँ केसेज आते हैं वैसे ही उस एरिया को पूरा कॉर्डन ऑफ कर देते हैं और उस आदमी को आइसोलेट कर देते हैं। तो उन लोग के अंदर जो नेचुरल इम्यूनिटी वो भी कम है। दूसरा, जो चाइना में वैक्सीन्स यूज़ हुई हैं वो उनकी इंडिजिनस वैक्सीन्स यूज़ हुई हैं, जैसे साइनोवैक और साइनोफॉर्म, उनकी जो एफिकेसी है वो क्वेश्चनेबल है। इंडियन वैक्सीन्स ऑलरेडी प्रूवन है, चाहे कोविन कोविशील्ड की बात कर ले या इसकी बात कर ले, तो इन इंडियन वैक्सीन्स की एफिकेसी वर्ल्ड वाइड प्रूवन है। तो हम लोग की जो वैक्सीन एफिकेसी वो भी बेटर है, जो नेचुरल इम्यूनिटी से एफिकेसी वो भी बेटर है। तीसरा एक और इम्पॉर्टेंट पार्ट है कि जो हमारा बी एफ सेवन वेरिएंट है वो ओमाइक्रॉन का ही एक सब वेरिएंट है। तो जैसा हमने थर्ड वेव में देखा कि ओमाइक्रॉन से हम लोग के कंट्री में बहुत ज़्यादा इफेक्ट नहीं आया, तो चूंकि ये सिमिलर वायरस है तो इसलिए ये एक्सपेक्टेड है कि अगर फोर्थ वेव आएगी भी तो बहुत बड़ी फोर्थ वेव नहीं आएगी, एक रिपल के फॉर्म में होगा, मे बी कुछ केसेस हो, मे बी लोग इन्फेक्ट हो, बट मॉर्टेलिटी या सीवियरिटी बहुत ज़्यादा होने की उम्मीद नहीं है। स्टिल हमें अपना जो बेसिक प्रिकॉशंस है वो तो रखने चाहिए, अपने गार्ड लोअर नहीं करने चाहिए। जैसा कि सारे जगह बताया जा रहा है कि अब फिर से चूंकि फेस्टिवल्स का टाइम आ रहा है, क्रिसमस आ रहा है, न्यू ईयर आ रहा है, लोग मिले जुलेंगे, तो अपने बेसिक प्रिकॉशंस लोग रखें, मास्क एंड सोशल डिस्टेंसिंग। अगर आपको सिम्टम आता है तो अर्ली आइसोलेट करें, बट इसको लेके बहुत ज़्यादा पैनिक होने की आवश्यकता नहीं है।
जी बिल्कुल, मैं डी के गुप्ता साहब का, डॉक्टर डी के गुप्ता जी का रुख करूंगा। डॉक्टर साहब, ये भी कहा जा रहा है बहुत इंपॉर्टेंट है, ये कितना सच है, कितना सही है?
देखिए, बिल्कुल ठीक है, जैसा हम लोग चाइना में देख रहे हैं इस समय लाखों की संख्या में केसेस रोज आ रहे हैं और जो बताया जा रहा है लगभग पांच हजार से ज्यादा लोग रोज मृत्यु हो रही लोगों की, जो ऑफिशियल डाटा वो लोग शायद छुपा रहे हैं, जो नहीं आ रहा है हमारे पास। इसके अतिरिक्त ये जो वायरस है ऑलरेडी देश दुनिया के नब्बे से ज्यादा देशों में फैल चुका है, तो कहीं ना कहीं स्पीड बहुत तेज है। इसका जो इंक्यूबेशन पीरियड कम है, जो तीन से चार दिन है, जो इसका जो are not value है, जो इन्फेक्शियसनेस बताता है, वो दस से अठारह है, लगभग ओमिक्रॉन से तीन गुना ज्यादा है। तो जैसा हमने पहले देखा था, लास्ट टाइम भी ऐसा हुआ था कि जब भी यूरोप में केसेस बढ़ते थे या दूसरे अन्य देशों में केसेस बढ़ते थे तो उससे तीन से चार हफ्ते बाद इंडिया में केसेस बढ़ना शुरू हो जाते थे, उसके बाद आठ हफ्ते में पीक आती थी। तो कहीं ना कहीं अगले तीन चार हफ्ते हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, खास करके जो एक एनालिसिस करिए तीन से लेकर पांच हफ्ते, उस बीच हमारे केसेस बढ़ सकते हैं। और मैं फिर बोलूंगा, सारी स्टडी धरी की धरी रह जाती है। ये बहरूपिया वायरस है, इसके चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए। हमारे यहाँ हमारे यहाँ जो वैक्सीन लगी है, डेफिनेटली वैक्सीन बहुत अच्छी लगी है, बट दो सौ बीस करोड़ डोजेज लगी हैं, वो मैक्सिमम डोजेज लगी हैं, उसमें नौ महीने से ज्यादा एक साल हो चुका है, मतलब दोबारा एंटीबॉडी टाइटर काफी कम हो गया। और ये जो वायरस है बी एफ सेवन की बात कर रहा हूँ, इसका जो जो हमारी एंटीबॉडी टाइटर के अगेंस्ट भी इसका जो रेसिस्टेंस है वो फोर पॉइंट फोर टाइम ज्यादा है, मतलब हमारी एंटीबॉडीज को भी स्केप कर सकता है।
जी
इसके अतिरिक्त जो बूस्टर है सिर्फ अट्ठाईस परसेंट लोगों को लगी हुई है, तो बूस्टर जो इम्यूनिटी बूस्ट करती है वो अभी बूस्टर लगी नहीं है। बच्चे जो हमारे पांच साल से बारह साल के एज ग्रुप के हैं वो अभी तक अनप्रोटेक्टेड है, अनइम्यूनाइज्ड है, उनको कोई वैक्सीन नहीं लगी है। ऑलरेडी वैक्सीन अप्रूव्ड हो गई है सब्जेक्ट एक्सपर्ट कमेटी द्वारा भी, ड्रग कंट्रोलर द्वारा भी, और इसके अलावा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा, तो वो रोल आउट नहीं हुई है। तो कहीं ना कहीं हमें इसको सावधानी बरतनी चाहिए और शायद इसीलिए सरकार बहुत सतर्क है, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट हो, माननीय मोदी जी हैं, प्रधानमंत्री हैं, सारे मुख्यमंत्री हैं, सबने दिशा निर्देश कड़े जारी कर दिए हैं, सबने कहीं भी ढील नहीं रखी है। इवन हमारी मॉक ड्रिल हॉस्पिटल्स की ट्यूसडे को हो रही है। तो कहीं ना कहीं इसको हम लोग लाइटली नहीं ले रहे हैं, because अगर हमें नहीं पता है कि पीक कब आएगी, कब आएगा, एक्चुअली डिपेंड करेगा कौन सा म्यूटेशन आ रहा है। जैसे पहले इंडिया में ओमिक्रॉन आया था, वो ओमिक्रॉन कब डेल्टा में बदल गया और कब जाके उसने पूरी दुनिया में तबाही मचाई, फिर इंडिया में तबाही मचाई, पता नहीं लगा। तो ऐसे ही ये बी एफ सेवन रेप्लिकेट कर रहा है, इतना फास्ट रेप्लिकेट कर रहा है। जब भी कोई वायरस फास्ट रेप्लिकेट करता है तो म्यूटेशन के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो अगर कोई म्यूटेशन होता है और वो म्यूटेशन लीथल होता है या म्यूटेशन ऐसा होता है जो हाईली इन्फेक्टिव है या जो लोअर लंग्स में भी निमोनिया कर रहा है, जैसे डेल्टा में हो रहा था, ओमिक्रॉन था, या जो बी एफ सेवन है, अभी तक ये माना जा रहा है कि अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को इन्फेक्शन कर रहा है, गले में या अपर एयरवे में नीचे नहीं जा रहा, लंग्स में निमोनिया ए आर डी एस नहीं कर रहा है, बट स्टिल वहां फैटिलिटी काफी हो रही है चाइना में। तो कहीं ना कहीं हमें ये देखना है, वेट करना है और कि डाटा देखना है जो आसपास के देशों में हो रहा है, वहां पे हमें तेजी तेज वाली नजर रखनी चाहिए कि किस तरह के कॉम्प्लिकेशंस आ रहे हैं, क्या एफिकेसी है वैक्सीन की। हमारी वैक्सीन की एफिकेसी भी कम हो गई, because जो वैक्सीन बनी थी इनिशियली ओमिक्रॉन के इनिशियल वेरिएंट के खिलाफ बनी थी, उसको दो साल हो गए हैं, तो कहीं ना कहीं वैक्सीन को रिवीजन करने की जरूरत है। और वैसे भी बूस्टर नहीं लगी हुई है, तो इसलिए हमें बिल्कुल गार्ड स्लो नहीं करने चाहिए, बिल्कुल इसको हल्के में नहीं लेना चाहिए। सरकार में जैसे अलर्ट है, ऐसे मीडिया भी अलर्ट हो गया, मीडिया भी पब्लिक अवेयरनेस कर रहा है, हम लोग लोगों को एजुकेट कर रहे हैं। और कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर पालन करना खाली कोविड से नहीं बचाता, कोविड के अलावा निमोनिया है, ट्यूबरक्लोसिस है, इन्फ्लुएंजा है, ऐसी बहुत सारी वायरल इलनेस है, वायरल फीवर है, इवन टाइफाइड है, जॉन्डिस है, गैस्ट्रोएंटराइटिस है, डायरिया है, डिसेंट्री है, ऐसी बहुत सारी बीमारियों से जो हमें चाहे वो हैंड हाइजीन हो या रेस्पिरेटरी हाइजीन हो या सोशल डिस्टेंसिंग हो, ये बहुत सारी चीजों से बताता बचाता है हमें।
जी
और अगर हम इन सब चीजों का पालन करेंगे तो कोविड से तो बचेंगे बचेंगे, हमारा बिहेवियर भी चेंज होंगे। तो इसलिए मुझे लगता है अभी हम सबको अगले दो तीन हफ्ते कम से कम बहुत विजिलेंट रहने की जरूरत है और साथ में पब्लिक को भी, खास करके जो पच्चीस दिसंबर और फर्स्ट जनवरी आ रही है, इस समय केसेस बढ़ सकते हैं। ऑलरेडी इसका प्रवेश हो चुका है, चार केस तो ऑलरेडी सर्टिफाइड हो चुके हैं कि बी एफ सेवन के आ चुके हैं इंडिया में, ठीक है। इसके अलावा एक टिप ऑफ आइसबर्ग है, अगर चार आए तो उसके अलावा और बहुत सारे लोगों से उन्होंने कॉन्टेक्ट किया होगा तो और भी केसेस कहीं ना कहीं पॉजिटिव होंगे, या बहुत सारे लोगों की जांच नहीं हो पाई होगी या जीनोम सीक्वेंसिंग नहीं हो पाई होगी। तो हमें जीनोम सीक्वेंसिंग बढ़ाने की जरूरत है, टेस्टिंग बढ़ाने की जरूरत है, ट्रेसिंग बढ़ाने की जरूरत है। ट्रेसिंग मतलब जीनोम सीक्वेंसिंग और ट्रीट ट्रीटमेंट, और मेन इंपॉर्टेंट है ट्रीटमेंट की भी जरूरत नहीं है, टीकाकरण वो बहुत बढ़ाने की जरूरत है। और खासकर जो फ्लाइट्स आ रही हैं बाहर से, विदेशों से आ रही हैं, किसी भी देश से आ रही हैं, खासकर जो चाइना से लोग आ रहे हैं या जो नहीं भी लोग आ रहे हैं, तो जो एयरपोर्ट्स हैं वहां पे हमें स्ट्रिक्ट प्रोटोकॉल रखने चाहिए स्क्रीनिंग के।
जी
अगर किसी को सिम्टोमेटिक है या नॉन सिम्टोमेटिक है, हंड्रेड, अभी तो सिर्फ दो परसेंट सैंपलिंग हो रही है, दो सैंपल दो परसेंट बहुत कम होता है, तो ये परसेंटेज बढ़ाने की जरूरत है सो that कि अगर कोई आ रहा है तो उसको हम अर्ली क्वारंटाइन कर लें, अर्ली आइसोलेट कर लें, सो that इसको स्प्रेड को हम कम कर सकें।
जी
चाइना में क्या प्रॉब्लम आई है, चाइना में कम्युनिटी स्प्रेड हुआ है, वहां corona वहां भी खत्म नहीं हुआ था, स्लोली चल रहा था, दिक्कत नहीं आ रही थी। जैसे कम्युनिटी स्प्रेड हुआ और कर्व ऐसे गया, कर्व की पीक आई, तो सडनली देखा शंघाई में आधी जनसंख्या पीड़ित हो गई पूरी, बेड खत्म हो गए, खून नहीं मिल रहा है, ऑक्सीजन नहीं मिल रही, वेंटिलेटर नहीं मिल रहे, डॉक्टर्स नहीं है, लोगों का इलाज सड़कों पे हो रहा है। और चाइना जो है अपनी जी डी पी का पांच परसेंट खर्च करती है हेल्थ पे, हम लोग अभी तक दो परसेंट ही खर्च कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं वो धराशायी हो गया है। तो अगर हम कम्युनिटी, अगर हमारा कोई लहर आती भी है और हमारी स्ट्रेटजी इतनी अच्छी है, तो जैसे हमने पहला किया था कि हम इस कम्युनिटी स्प्रेड को फ्लैटन कर दें, स्लो कर दें, तो डेफिनेटली जो है कहीं ना कहीं हम लोग इसमें बाजी मार सकते हैं। दूसरी बात, जो भारतवर्ष है, हमारा देश है, सत्तर परसेंट हमारी आबादी है गांव में रहती है, रूरल एरिया में रहती है। वहां पे सिर्फ प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर्स हैं, छोटे छोटे रजिस्टर्ड क्लिनिक्स हैं या कम्युनिटी हेल्थ केयर सेंटर हैं जो तालुका या तहसील पे है। वहां पे हमें अपनी तैयारियों को सुदृढ़ करने की जरूरत है, वहां पे हमें गियर अप करने की जरूरत है, वहां पे हमें अपलिफ्ट करने की जरूरत है, वहां पे बेसिक जो हेल्थ केयर फैसिलिटीज हैं, जो डॉक्टर्स हैं, नर्सेस हैं, उनको स्किल करने की जरूरत है, ट्रेनिंग देने की जरूरत है।
जी
हम अभी फोकस कर रहे हैं मेडिकल कॉलेज पे और डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पे, वो हमारे तैयार हैं, जो हमारे बड़े प्राइवेट हॉस्पिटल हैं वो तैयार हैं।
जी बिल्कुल बिल्कुल जी
तो कहीं ना कहीं हमें प्राइवेट प्राइमरी हेल्थ केयर को स्ट्रेंथन करने की जरूरत है, because सत्तर परसेंट जनता रहती है गांव में और सत्तर परसेंट अस्पताल हैं, बेड्स हैं, नर्सिंग होम्स हैं, डॉक्टर्स हैं, वो कन्फाइंड है टीयर वन और टीयर टू सिटीज में। तो ये पैराडॉक्स है, इसको सरकार को मैच करने की जरूरत है।
जी बिल्कुल बिल्कुल। डॉक्टर प्याली भट्टाचार्य जी, ये बताइए कि जिस तरह से अभी वैक्सीनेशन का जिक्र हो रहा था कि बच्चों को वैक्सीनेशन नहीं दिया गया है, मतलब उनके लिए अभी वैक्सीनेशन नहीं बना था, बारह साल के ऊपर के बच्चों को देने की बात हुई थी, तो बच्चों को किस तरह से का प्रिकॉशन रखना चाहिए इस वेरिएंट को लेकर?
देखिए, इस वेरिएंट के बारे में पहले तो मैं दो बात बहुत क्लियर करना चाहूँगी। नंबर वन is that ये वेरिएंट है B dot B A dot B F dot seven जो है, ये वेरिएंट है बी ए डॉट फाइव का। हमारे देश में बी ए डॉट फाइव दो परसेंट भी नहीं था और ये अगर आता है तो ये बाहर से आएगा, इसका मतलब। दूसरी बात, अगर हमारे यहाँ पहला केस सितंबर और अक्टूबर में बाकी केस, चार केस जो डिटेक्ट हुए वो आए हैं, तो दो से तीन महीने ऑलरेडी हो चुके हैं पहला केस को आए को, इसलिए हम नहीं कहेंगे कि भीषण परिणाम आ सकते हैं। हाँ, जैसा डॉक्टर अरोरा कह रहे हैं, डॉक्टर डी के गुप्ता कह रहे हैं और जैसा कि प्रोफेसर साहब कह रहे हैं, हम लोगों को तैयारी रखनी पड़ेगी। पर तीन महीने बाद की जहां आप बात करते हो, वहां सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर का आखिरी होने जा रहा है। चार केसेस डिटेक्टेड हैं, कोई लहर अभी तक कहीं नजर नहीं आ रही है। तीसरी बात, जहां तक बच्चों का है, ऑलरेडी डॉक्टर रजनीश बता चुके हैं कि हाइब्रिड इम्यूनिटी हमारे में है, मतलब नेचुरल इन्फेक्शन और वैक्सीन एक्वायर्ड इन्फेक्शन दोनों चीज़ों से हमारे अंदर है और ऑलमोस्ट अट्ठानवे परसेंट पॉपुलेशन इंक्लूडिंग बच्चे सभी इससे प्रभावित हुए हैं और सभी को नेचुरल इन्फेक्शन ऑलमोस्ट हो गया है। जहां तक कि बच्चों के वैक्सीनेशन की बात है, तो बच्चों के वैक्सीन कोर्बीवैक्स करके जो आया था वो कुछ अपर एज के बच्चों को लग चुका है, कुछ अभी बन के आ रहे हैं, तो मोस्ट प्रोबेबली हम लोग उनको बहुत जल्दी वो ऑफर कर पाएंगे। जैसे कि अभी नेजल वैक्सीन भी आ रही है, आ गई है इनफैक्ट प्राइवेट फैसिलिटीज में कई जगह आज से ही ऑफर होनी शुरू हो गई है। वैसे ही हम लोगों ने बहुत जल्दी अपने जो वैक्सीन्स तैयार किए थे वो अब हमारे यहाँ लागू होने जा रहे हैं। तो बच्चों के लिए खास खतरा मैं इसलिए नहीं कहूँगी क्योंकि उन पे असर खास नहीं है। नंबर टू, पहले ओमिक्रॉन में भी नहीं था, उससे पहले भी नहीं था, किसी भी लहर में तीनों में हमने बच्चों पे इतना ज्यादा कहर ढाते नहीं देखा है। इस वाले में भी हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि बच्चों को नेचुरल इम्यूनिटी है, इसलिए इतना नहीं होगा। हाँ, जो हमने एहतियात लिया है कि बाहर से फ्लायर्स को हम ऑलरेडी देख रहे हैं, are not ज़्यादा होने के बावजूद तीन महीने चार महीने के बाद भी हमें फिगर्स राइज करते नहीं नजर आ रहे हैं। दूसरी बात, हमें मौतें नहीं नजर आ रही हैं। जहां तक चाइना का सवाल था, जो बातचीत हुई, चाइना में जो चाइनीज वैक्सीन लगे, विश्व भर को पता है कि वो कितने इफेक्टिव थे। चाइना में मोस्टली अपर एज ग्रुप के, जीरियाट्रिक एज ग्रुप के लोग हैं और उनमें इनकी एफिशिएंसी बहुत ज़्यादा नहीं होती है, तो वो ऑलमोस्ट उनको आप इम्यूनाइजेशन के बाद भी पार्शियली इम्यूनाइज समझ के चले। तो चाइना का कहर ना ब्राज़ील में रेप्लिकेट हुआ, ना यूके में रेप्लिकेट हुआ, ना ही हम कह रहे हैं कि इंडिया में रेप्लिकेट होएगा। तो प्रोफेसर साहब से हम सहमत हैं, लहर तो नहीं आने वाली, पर एहतियात बरतने हैं। डेफिनेटली दो गज की दूरी, मास्क है ज़रूरी, ये स्लोगन तो हमको लेके चलना है, क्योंकि कोविड के हटते ही हमने देखा बाकी जितने वायरल इन्फेक्शन से वो बच्चों पे कहर ढा रही है।
जी
कहीं आ गया इन्फ्लुएंजा, कहीं आ गया आर एस वी, कोविड तो था ही। तो आप मान के चलो कि एक एंडेमिक हुआ नहीं, हम ट्रिपल एंडेमिक के चक्कर में पड़ गए। तो मास्क है ज़रूरी और दो फीट डिस्टेंस भी है ज़रूरी। बच्चों को बिहेवियरल ट्रेनिंग जो दी गई थी वो अब ना भूलें, इसलिए बच्चों को बार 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 अवेयर करना पड़ेगा इस विषय में, और स्पेशली माँ बाप को, उनके रिश्तेदारों को, टीचर्स को, हमको एज ए डॉक्टर अपने बिहेवियर को बदलना पड़ेगा, क्योंकि बच्चे तो हमारे ही बिहेवियर को देखते हैं, उसी को कॉपी करते हैं। अगर हमने एहतियात नहीं बरता तो बच्चों को क्या सिखाएंगे। इसलिए बच्चों के लिए हमें खुद को भी एहतियात बरतना ज़रूरी होगा।
जी डॉक्टर रमा श्रीवास्तव जी, ये बताइए कि जो ऑलरेडी जो मरीज हैं, कोई हार्ट का पेशेंट है, डायबिटीज है, उन लोगों को क्या ज़्यादा खतरा है इस जो नया वेरिएंट है या अगर कहा जाए corona का?
जी हाँ, जिन लोगों की भी बॉडी इम्यूनिटी पहले से लो है, जैसे जो सीनियर सिटीजन्स हैं, डायबिटिक्स हैं, कैंसर के पेशेंट्स हैं या अदर इम्यूनोलॉजिकल डिसऑर्डर्स से सफ़र कर रहे हैं, जाहिर है वो ज़्यादा डैमेजिंग सिचुएशन में आएंगे अगर कोई भी इन्फेक्शन होता है, चाहे वो corona का हो या अदरवाइज हो। तो इसलिए corona से बचना तो बेहद ज़रूरी है। तो corona, मैं डॉक्टर डी के गुप्ता की बातों से सहमत हूँ, लेकिन हमें ये मालूम होना चाहिए कि हमारा जो सबसे बड़ा प्रोटेक्टिव शील्ड रहा है that is vaccine. वो वैक्सीन, जैसा डॉक्टर साहबान ने बताया कि हमारे यहाँ अस्सी परसेंट लोग कवर्ड हैं दोनों वैक्सीनेशन से और पचानवे परसेंट लोग कवर्ड हैं ऑलमोस्ट फर्स्ट डोज से। बूस्टर डोजेस भी कुछ लोगों ने लगवाई हैं, जैसे मेडिकल या पैरामेडिकल स्टाफ को लगवाया गया था या सीनियर सिटीजन्स को लगवाया गया था, लेकिन उसमें काफ़ी सारे लोग रह गए हैं। अब प्रश्न यह उठता है कि जो वैक्सीनेशन हुआ हमारे यहाँ, वो उसका टाइटर अब कितना है और वो कितना इफेक्टिव होगा।
काफ़ी अच्छी मात्रा में लगा और अच्छी क्वालिटी का वैक्सीन लगाया गया, इसमें कहीं कोई संदेह नहीं है। लेकिन ये corona ऐसी बीमारी है कि जो बिल्कुल अप्रत्याशित रूप से इसका कैरेक्टर रहा है, रादर बिल्कुल कैरेक्टरलेस वायरस रहा है। ये रंग रूप तो अपने बदल ही रहा है और कौन सा स्ट्रेन कितना ज़्यादा डैमेज करेगा ये तो समय ही बताता है। अनुमानित यही है कि हिंदुस्तान में लहर नहीं आएगी या जो लोग इन्फेक्टेड होंगे उनमें पिछली बार की तरह जैसे सेकेंड वेव आई थी और हम लोग बेहद परेशान हुए थे, वैसा होना नहीं चाहिए। लेकिन कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर तो प्रैक्टिस में लाना ही पड़ेगा। डॉक्टर प्याली ने भी बताया कि पिछले तीन महीनों में इतने ज़्यादा केसेस हमारे यहाँ नहीं आए हैं। इंडिया में सिर्फ चार केसेस रिपोर्ट हुए हैं और एक सौ पैंतालीस न्यू केसेस दर्ज किए गए हैं, जबकि पूरी दुनिया में पाँच पॉइंट तीन सात लाख पेशेंट्स रिकॉर्डेड हैं कोरोना वायरस के। और U S A, Japan, South Korea, Brazil, France, इन सब देशों में, चाइना को तो की तो बात ही छोड़ दीजिए, वहाँ तो बहुत बुरी दशा में लोग हैं, लेकिन बाकी देशों में भी ये वेरिएंट corona का लोगों को ग्रस रहा है और हमें अत्यधिक सावधानी की ज़रूरत है। अब आ, सरकार ने और I M A ने तो एडवाइजरी जारी कर ही दी है और उसका फॉलो करना हर भारतवासी का कर्तव्य है और अपने आप को बचाना हमारा कर्तव्य है। डॉक्टर्स भी जगह जगह अपनी सेवाएं देंगे ही, ले, लेकिन हमेशा की तरह prevention is always better than cure. और आप लोगों के इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, टीवी, न्यूज़पेपर्स के ज़रिए गांवों तक, जन जन तक ये पहुंचना चाहिए, जनसाधारण तक ये कि corona से बचकर रहें और जो भी उसके लिए सिखाया गया था पहले हम लोगों को कि मास्क पहन के रहें, भीड़ भाड़ से बचें, भीड़ एकत्रित ना होने दें। उसके अलावा हाथ धोना साबुन से, सैनिटाइज़र से, ये सब आवश्यक है। दो गज की दूरी बनाए रखें तो बेहतर है।
करा लो
इसके साथ ही अगर U R T I होता है, जैसे सोर थ्रोट, फीवर इत्यादि, ये सब हो तो डॉक्टर से कंसल्ट कर लें, जांच करा लें, इसमें कोताही न बरसें।
जी जी बिल्कुल। आ, मैं मैं मणिंद्र अग्रवाल जी का रुख करूंगा। मणिंद्र जी, मुझे ये बताइए कि आपकी जो स्टडी है वो ग्राफ में दिखती है, आप पहले से आगे प्रेडिक्शन कर देते हैं, तो जो आने वाले महीने हैं उसमें कहीं पे कुछ पीक दिख रहा है या फिर दिख रहा है कि जो ग्राफ है वो एकदम से अचानक से इंक्रीज नहीं करेगा, एक स्टैटिक वे में थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे आगे बढ़ेगा?
ठीक, कोई भी इसके आसार मुझे नहीं दिख रहा है ग्राफ बहुत ज़्यादा बढ़ने के लिए। डॉक्टर पियाले ने एक बहुत महत्वपूर्ण बात कही कि ये जो बी एफ सेवन वेरिएंट है ये भारत में कई महीने से है और आर वैल्यू इसकी बहुत ज़्यादा है, लेकिन फिर भी कोई असर नहीं ला पाया। इसका मतलब जो दूसरे वेरिएंट पुराने हैं भारत में उनकी भी आर वैल्यू उतनी है, उससे ज़्यादा है, तभी उसको ये नया वेरिएंट फैल ही नहीं पा रहा है। तो मुझे नहीं लगता कि आ, ये वेरिएंट भारत में कोई असर डालेगा।
डॉक्टर साहब एक बात बताइए कि चाइना पर सब लोग बहुत नज़र रखे हुए हैं, क्या आप लोग कोई दूसरे देश की भी कुछ स्टडी आपने की है कि वहाँ का वहाँ पे कितनी तेज़ी से फैल रहा है, क्या असर करेगा?
जी हाँ, जी हाँ, मैंने अभी हाल में ही कुछ अन्य देश जहाँ फैल रहा था जाते, जापान, अमेरिका, ब्राजील और साउथ कोरिया, ये चार देशों को भी स्टडी करी थी और हर जगह तो यही पाया गया कि जहाँ पे नेचुरल इम्यूनिटी थोड़ी कम है, जैसे इन देशों में सत्तर से अस्सी प्रतिशत के बीच में है जनसंख्या में नेचुरल इम्यूनिटी, तो यहाँ पे थोड़ा ज्यादा फैल रहा है।
जी
और मेरा आकलन है कि जब तक ये नब्बे प्रतिशत से को से ऊपर नहीं जाएगा तब तक बढ़ता रहेगा वहाँ पे, फिर धीरे धीरे कम हो जाएगा। तो ये अन्य देशों में कोई चाइना जैसी विकट समस्या नहीं आने वाली। वो चाइना का एक अलग अलग ही आ, उनका जैसे बताया कई डॉक्टर साहब ने कि भाई वहाँ की तो वैक्सीन ही अच्छी नहीं है, नेचुरल इम्यूनिटी है नहीं बिल्कुल, तो बहुत ही बुरी स्थिति है।
प्रोफेसर साहब एक चीज़ और बताइए कि क्या स्टडी कुछ ये बताती है कि आने वाले सालों में कब तक दुनिया से, हिंदुस्तान से ये corona ख़त्म हो जाएगा? कुछ ऐसी स्टडी है या आप लोग अभी इस रिसर्च में लगे हैं कि ये पता चले कि ये जो एक आफत है हर एक के ऊपर साइकोलॉजिकल असर बहुत डालता है, ख़ास तौर पर जो सेकंड वेव थी उस सेकंड वेव ने बहुत लोगों को मतलब उस ट्रॉमा से निकलने में बहुत लंबा टाइम लगा, लोग एक दूसरे से मिलने से डरते थे, तो एक खौफ तो है ही आदमी के जहन में।
जी, ये समय के साथ ही जाएगा खौफ, और अनफॉर्चुनेटली गणित में एक क्षमता नहीं है कोई बता दे कि अगली वेव कितने कब तक आएगी या corona कब पूरा समाप्त हो जाएगा। तो ये तो बायोलॉजी है और बायोलॉजी जानने वाले ज्यादा अच्छे से उस बारे में बता पाएंगे, तो शायद वो भी नहीं बता पाएंगे।
तो मतलब हम लोग इस चीज़ से मुतमईन रहें कि corona की ये जो आगे की जो वेव की बात कर रहे हैं वो वेव आपकी स्टडी के हिसाब से नहीं आएगी, ये एक अच्छी खबर है, लेकिन प्रिकॉशंस तो लेने बहुत ज़रूरी है प्रोफेसर साहब।
जी जी अवश्य प्रिकॉशन लेने चाहिए, जब भी थोड़ा खतरे की संभावना हो तो प्रिकॉशन लेने चाहिए।
जी जी बिल्कुल। आ, मैं डॉक्टर जी का रुख करूंगा। डॉक्टर साहब एक चीज़ बताइए कि जो बूस्टर डोज की बात हो रही है, बूस्टर डोज बहुत लोगों को नहीं लगी है, तो ये बूस्टर डोज कितनी ज़रूरी है?
जी, काफ़ी इम्पोर्टेंट है क्योंकि लास्ट डोज लगे ज़्यादातर लोगों को नौ महीने दस महीने हो चुके हैं। तो जो वैक्सीन इंड्यूस इम्यूनिटी है, जैसा हम देखते हैं कि लगभग नौ दस महीने में एक साल में वो कम होने लगती है। जो एंटीबॉडी टाइटर्स हैं वो भी कम होने लगते हैं। तो बूस्टर डेफिनेटली रिक्वायर्ड है। अभी हम लोग के पास एक नई इंट्रानेजल वैक्सीन भी आ गई जो आज से स्टार्ट भी हो जाएगा कोविन पर रजिस्ट्रेशन, और शायद प्राइवेट हॉस्पिटल्स में अवेलेबल भी हो जाए जल्दी ही।
जी।
तो ये बहुत ईजी है, उसमें इंजेक्शन भी नहीं लगवाना पड़ेगा। नेज़ल वैक्सीन लोग लगवा सकते हैं, नहीं जिसको नेज़ल वैक्सीन अवेलेबल नहीं है वो नॉर्मल वाली जो इंट्रामस्कुलर वैक्सीन है वो लगा सकते हैं। बट स्पेशली जो लोग
अच्छा, ये नेजल वैक्सीन काम मतलब किस तरह से लगाई जाती है लोगों को, अगर थोड़ा सा अवेयर करें?
वो नेज़ल स्प्रे के फॉर्म में होगी, मतलब उसमें जी जी उसमें इंजेक्शन नहीं लगाना पड़ेगा, तो उसमें थोड़ा सा कन्वीनियंट है, इंजेक्शन का इतना ज़्यादा रिस्क नहीं है।
अच्छा, स्प्रे होगा वो, बेसिकली वैक्सीन नहीं है, स्प्रे होगा। अच्छा अच्छा
प्लस वो लोकल इम्यूनिटी भी थोड़ा प्रोवाइड करेगी नाक के रास्ते में, तो वायरस का जो एंट्री पॉइंट है वहाँ पे हमें लोकल इम्यूनिटी भी मिल जाएगी, म्यूकोसल इम्यूनिटी भी मिल जाएगी। तो बूस्टर जिसको भी अवेलेबल है, चाहे नेज़ल वैक्सीन के रूप में या नॉर्मल वैक्सीन जो इंट्रामस्कुलर उसके रूप में, बूस्टर लगा लगवा लें। स्पेशली फ्रंट लाइन के जो वर्कर्स हैं या जो लोग ज़्यादा एक्सपोज्ड हैं या जो लोग इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड हैं, ओल्ड एज के लोग हैं, जिनको मल्टीपल बीमारियां हैं, हार्ट की, किडनी की या लीवर की गंभीर बीमारियां हैं, तो इन लोगों को स्पेशली बूस्टर डोज ज़रूर लगवा लेनी चाहिए।
अच्छा, अपने यहाँ तीन वैक्सीन आई थी, कोविशील्ड, कोवैक्सीन और स्पुतनिक। तो शुरुआत में जैसे लोगों ने कोविशील्ड, कोवैक्सीन के बूस्टर लगाए, स्पुतनिक का क्योंकि मैंने भी स्पुतनिक लगवाई थी, तो स्पुतनिक का थोड़ा सा ये हो रहा था कि स्पुतनिक की बूस्टर डोज लगेगी कि नहीं लगेगी, तो आज की तारीख में क्या स्थिति है?
अभी तो कोविशील्ड और कोवैक्सीन के ही बूस्टर लग रहे हैं, और बाकी ये नेज़ल वैक्सीन जो आ रही है इसको हम बूस्टर के रूप में लगा सकते हैं।
जी, मतलब जिन्होंने स्पुतनिक लगाई वो लोग लगा सकते हैं।
बिल्कुल।
जी बिल्कुल। डॉक्टर साहब, आ, मैं डी, डॉक्टर डी के गुप्ता का रुख करूंगा। डॉक्टर साहब, एक चीज़ बताइए कि इंडिया में आपको क्या लगता है जो इसका स्प्रेड रेट है, जैसे डॉक्टर रजनीश ने बताया कि इसका जो जो इफेक्ट कर सकता है एक आदमी वो दस से अठारह लोगों को कर सकता है, तो इसका स्प्रेड रेट आपको क्या अंदाज़ा लगता है कि कितना हो सकता है? क्योंकि हमारे पास इम्यून सिस्टम, जैसे सब लोग जिक्र कर रहे हैं, तो इम्यून सिस्टम बहुत ज़्यादा हो गया है, मतलब अच्छी बात है ये।
एक तो मैं पहले बताऊंगा, स्पुतनिक वालों के लिए अभी कोई बूस्टर की गाइडलाइन नहीं है। अभी कोविशील्ड और कोवैक्सीन जिन्होंने लगवाई है वो नेजल वैक्सीन जो है वो ले सकता है, जो भारत बायोटेक ने बनाई है। तो स्पुतनिक वालों को मुझे लगता है वेट करना चाहिए या उसको जल्दी कोई बूस्टर के लिए गाइडलाइन आ जाएंगी। और स्पुतनिक अभी अवेलेबल भी नहीं बहुत जगह बात करें भारतवर्ष में इस समय बूस्टर डोज की फॉर्म में।
जी
जो आपने दूसरा क्वेश्चन पूछा है जो स्प्रेड के बारे में, तो जैसा अभी बा, बाकी लोगों ने बताया, जो इसका स्प्रेड है, जो are not बोलते हैं इसको, वो है दस से लेके अठारह, एवरेज है पंद्रह। नॉर्मल ओमिक्रॉन की थी पांच के आसपास, लगभग तीन गुना तेजी से फैल रहा है।
बट इंडिया में भी इसी तेजी से फैलेगा। बट इन्फेक्शन होना और डिजीज होना बहुत डिफरेंस है। इन्फेक्शन होगा इसी रेट से होगा because जो स्पीड बढ़ रहा है, या अगर इसमें कोई रेप्लिकेशन के टाइम म्यूटेशन होगा, नया वेरिएंट आएगा तो उसकी अलग स्पीड हो सकती है, बट अभी जो इसकी स्पीड है वो इसी से होगी। हाँ, इसमें एसिम्टोमेटिक लोग हो सकते हैं, माइल्ड सिम्टोमेटिक लोग हो सकते हैं, या कोई कुछ कुछ लोग सीरियस भी हो सकते हैं। वो डिपेंड करेगा कि हमारी अपनी हार्ड इम्यूनिटी कितनी अच्छी है, इनेट इम्यूनिटी कितनी अच्छी है। अगर हम जैसे हाइब्रिड इम्यूनिटी की बात करते हैं कि वैक्सीन की भी इम्यूनिटी है, साथ में नेचुरल इन्फेक्शन भी हो हमारा बहुत सारी पॉपुलेशन को उसकी वजह से, और ये जो वायरस है क्या इसके अंदर हमारी इम्यूनिटी को एस्केप करने की क्षमता कितनी है। जैसा अभी कई स्टडीज आई हैं उसमें बताया जा रहा है कि जो ये एंटीबॉडीज को भी एस्केप कर सकता है, अराउंड फोर टाइम्स ज्यादा है जो दूसरे वायरस है इसी श्रेणी के। तो कहीं ना कहीं हमें लगता है वेट करने की जरूरत है, अभी इस पे कहना मुश्किल होगा। हाँ, डेफिनेटली हम चाइना से बहुत अच्छी स्टेज पे हैं, चाइना से बहुत बेहतर है क्योंकि हमारी जो वैक्सीन है उसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है और प्राइमरी कवरेज ऑफ वैक्सीन बहुत अच्छा हुआ है। बट स्टिल हमें चाइना को अलग रखे भी सोचना चाहिए, हमें हर चीज चाइना से लिंक नहीं करनी चाहिए। हम एज ए इंडिविजुअल जो दूसरे देश है वहां क्या हो रहा है, साउथ कोरिया में क्या हो रहा है, या वहां पे जर्मनी में क्या हो रहा है वहां पे अच्छी वैक्सीन लगी हुई है, या स्पेन में क्या हो रहा है, या दूसरे अन्य बहुत सारे देश हैं जहाँ पे फैला हुआ नाइन्टी देश हैं, तो वहां की जो एपिडेमियोलॉजी है वो पैरेलली हमें उस पर नजर रखनी चाहिए। वहां पे वायरस किस तरह से बिहेव कर रहा है, वहां पे लोगों को जो इन्फेक्ट कर रहा है तो किस तरह के सिम्टम्स हैं, कितने लोगों को एसिम्टोमेटिक इन्फेक्शन हो रहे हैं, कितने लोगों को सिम्टोमेटिक हो रहे हैं, कितने लोग सीरियस में जा रहे हैं, कितने लोगों को आई सी यू में जाना पड़ रहा है, क्या डेथ है, मॉर्टेलिटी रेट है, उसके बेस पे हमें अपनी स्ट्रेटजी को तय करना चाहिए। और because जब मैं पहले भी कह चुका हूं, आप भी मान रहे हैं, सब मान रहे हैं, इस वायरस के कैरेक्टर के बारे में कोई नहीं जानता, कब ये चेंज हो जाए, कब म्यूटेशन हो जाए, कब किस वायरस किस कम्युनिटी में किस तरह से बिहेव करेगा। तो इसलिए हमें अपनी तैयारी बहुत जरूरी करनी है। और तैयारी का फायदा खाली कोविड के लिए नहीं होता है, जब भी हम तैयारी करते हैं तो हमारा हेल्थ केयर इंफ्रा इंप्रूव होता है, चाहे वो मैन पावर के रूप में हो, चाहे इंफ्रा के रूप में हो, चाहे हमारा कम्युनिकेशन या अवेयरनेस, कहीं ना कहीं और बीमारियों से भी बचाता है। जैसे बहुत सारी ड्रॉपलेट इन्फेक्शन से बीमारियां होती हैं, निमोनिया है, इन्फ्लुएंजा है, ट्यूबरकुलोसिस है, या बहुत सारी जो हैंड हाइजीन अच्छा ना होने की वजह से या उसकी वजह से जो बीमारियां होती हैं, जिसमें टाइफाइड है, गैस्ट्रोएंटराइटिस है, हेपेटाइटिस है, जॉन्डिस है, डिसेंट्री है, इन सारी बीमारियों से भी दूर हम लोग बचते हैं। कुछ बच्चे अभी भी नेचुरली इन्फेक्ट हो चुके हैं डेफिनेटली, बट अभी तक बच्चों में जो वैक्सीन है वो नहीं लगी, तो उनके लिए हमें चिंता करनी चाहिए। हाँ, जो हमारे हेल्थ केयर वर्कर्स हैं, फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं, उनके लिए मुझे लगता है सेकेंड बूस्टर की भी आवश्यकता है, उस पर भी गवर्नमेंट की गाइडलाइन आनी चाहिए, because ये लोग हमारे फर्स्ट लाइन फ्रंट लाइनर होते हैं, तो कहीं ना कहीं इस पे भी सरकार को एक क्लैरिटी लानी चाहिए। एक बात और, जो वैक्सीन लगी है इतनी सारी, उनकी जो इम्यूनिटी वीन ऑफ हुई है सेकेंड बूस्टर के बाद, सेकेंड डोज देने के बाद, तो जो सत्तर परसेंट लोग ऐसे हैं जिनको बूस्टर लगी नहीं है, उसके लिए हमें बड़ा कैंपेन चलाने की जरूरत है। जैसे आज मोदी जी ने कहा कि बूस्टर को खास करके ऐसे लोग हैं जो कोमॉर्बिड लोग हैं, जो सीनियर सिटीजन हैं, जिनको डायबिटीज है, हाइपरटेंशन है, अस्थमा है, कार्डियक पेशेंट्स है, हार्ट की प्रॉब्लम है, कैंसर है, बोन मैरो ट्रांसप्लांट हुआ, डायबिटीज के वो किडनी ट्रांसप्लांट है, तो इन लोगों के इम्यूनिटी कम होती है। तो कहीं ना कहीं इन लोगों के लिए हमें प्रायोरिटी भी करना चाहिए, वैक्सीनेशन बढ़ाना चाहिए और साथ में जो बच्चे जो अनइम्यूनाइज्ड हैं उनको प्राइमरी वैक्सीनेशन हमें दिलवाना चाहिए। एक बात मैं फिर बोलूंगा कि भले ही हमें सीरियस इलनेस ना हो इस वायरस के आने से, हो सकता है हम लोग एसिम्टोमेटिक होकर निकल जाएं, सिम्टोमेटिक होकर निकल जाएं, माइल्ड इलनेस हो और ज्यादा बड़ा सर्ज ना आए या बड़ा एपिडेमिक ना आए, पेंडेमिक ना आए डेफिनेटली। लेकिन हमें पता है पोस्ट कोविड बहुत सारे साइड इफेक्ट होते हैं इन्फेक्शन के बाद भी, बहुत सारे हार्ट अटैक्स बढ़ रहे हैं, क्योंकि डायरेक्टली इनडायरेक्टली खाली जो कोविड है वो आपके लंग्स को इन्फेक्ट या अफेक्ट नहीं करता, ये आपके बॉडी के अन्य हिस्से हैं, अन्य जो वाइटल ऑर्गन्स हैं, चाहे वो हार्ट है, ब्रेन है, किडनी है या और लिवर है, इन सबको इन्फेक्ट करता है और अफेक्ट भी करता है। तो कहीं ना कहीं मेंटल हेल्थ है, आपकी हार्ट की हेल्थ है, ये भी बहुत जरूरी है। तो इसका इफेक्ट इवन बच्चों में भी मैंने देखा है कि बहुत सारे बच्चे, डॉक्टर प्याली मानेंगी कि जो बच्चे इन्फेक्ट हुए थे जो सेकेंड और थर्ड वेव के दौरान, उसमें वो जो बिल्कुल एसिम्टोमेटिक थे या माइल्ड सिम्टोमेटिक थे और उनको आठ हफ्ते बाद मल्टीपल सिंड्रोम डेवलप हो गए, सीरियस सिंड्रोम डेवलप हो, उनको आई सी यू में भर्ती करना पड़ा। तो कहीं ना कहीं इनके लॉन्ग टर्म या दूरगामी परिणामों को भी देखना चाहिए। तो हमें बेहतर है कि सोर्स पे कंट्रोल कर दें कि अगर इन्फेक्शन रेट ही कम हो जाए हमारे यहाँ या स्प्रेड रेट कम हो जाए तो कहीं ना कहीं हम इसको ज्यादा अच्छे से कंट्रोल कर सकते हैं। एक इन बातों के अतिरिक्त जो सबसे बड़ी बात है कि जो, जो हम लोग बात करते हैं प्रिवेंशन की, अगर हमारी बॉडी की रोग प्रतिरोधक क्षमता जिसको हम इम्यूनिटी बोलते हैं वो अच्छी है तो डेफिनेटली कोई भी वायरस या बैक्टीरिया हो वो उतना ज्यादा इन्फेक्ट या अफेक्ट नहीं करता। तो कहीं ना कहीं हम सबको अपना लाइफस्टाइल चेंज करने की जरूरत है। जितनी भी लाइफस्टाइल की डिजीज हैं, चाहे डायबिटीज है, हाइपरटेंशन है, कार्डियक प्रॉब्लम्स है, या शुगर है, या किडनी की प्रॉब्लम्स है, बोन मैरो ट्रांसप्लांट वाले पेशेंट है, किडनी ट्रांसप्लांट वाले पेशेंट्स हैं, थैलेसीमिया वाले लोग हैं, इन सब की इम्यूनिटी कम होती है, ओबेसिटी वाले हैं, स्मोकर्स हैं, अल्कोहलिक हैं, तो इन सबको हमें लगता है लाइफस्टाइल चेंज करना चाहिए। इन लोगों को अपनी दवाइयां टाइम पे लेनी चाहिए, शुगर अपना रेगुलर चेक करते रहना चाहिए, अपना ब्लड प्रेशर लोग चेक करते रहना चाहिए। कोई दवाइयां खा रहे हैं लोग, कोई नए सिम्टम्स आ रहे हैं, कोई इन्फ्लुएंजा लाइक इलनेस हो रही है तो तुरंत डॉक्टर को दिखाएं, तुरंत अपना टेस्ट कराएं, because इन लोगों में हाई रिस्क हो सकते हैं। ऐसे ही स्पेशल कैटेगरी के बच्चे भी होते हैं जो कंजेनाइटल हार्ट के डिजीज के बच्चे, जिनको हार्ट में छेद है, जो अस्थमा के बच्चे हैं, जिनको कोई ट्रांसप्लांट हुआ, जो डायलिसिस पे हैं, कैंसर पे हैं, स्टेरॉइड थेरेपी पे हैं, उन बच्चों में भी अगर इस तरह इन्फ्लुएंजा लाइक इलनेस आती है उनको तुरंत चेक करना चाहिए, तुरंत उनका टेस्ट करना चाहिए, अगर कोई सिम्टम्स आते हैं उनका तुरंत ट्रीटमेंट करना चाहिए।
जी बिल्कुल बिल्कुल जी जी ठीक है डॉक्टर साहब। मैं डॉक्टर प्याली भट्टाचार्य से पूछना चाहूँगा कि डॉक्टर साहब ये बताइए कि जो नया वेरिएंट है उसके लक्षण पता चले कि नया वेरिएंट जब आता है किसी पे तो उसके लक्षण दूसरे थे, जो पहले के ओमिक्रॉन की बात करें या उससे पहले के वेरिएंट हैं उनके लक्षण दूसरे थे, कुछ चेंज करके आया है कि जब जो डिजीज जब होगी तो इस तरह के लक्षण आएंगे?
खास चेंज तो नहीं हुआ है, बस अपर थ्रोट को इन्फेक्ट कर रहा है ज़्यादा। जो बच्चे आ रहे हैं वो सोर थ्रोट लेके आ रहे हैं, कुछ बच्चे वॉमिटिंग या डायरिया लेके आ रहे हैं, तो बहुत ज़्यादा कोई सिम्टम्स में चेंज नहीं है। हम दो चीज़ों के लिए वरिड रहते हैं, एक कि सिवियरिटी कितनी होगी, वो हमें बहुत ज़्यादा नहीं मिल रहा है। जैसा कि अभी डॉक्टर डी के गुप्ता ने कहा कि आ, कुछ दिन बाद बच्चों में बहुत सिवियर डिजीज़ हो रहा था, वो हार्डली एक परसेंट में भी नहीं हुआ है। हुआ है एम I S C जिसको हम बोलते थे, पर वो हार्डली एक परसेंट से ज़्यादा बच्चों में नहीं हुआ है। सीरियस डिजीज़ तो हुआ है, पर इतना परसेंटेज कम था कि हम लोगों ने अपना सारा हथियार बाकी जिन पे माइल्ड या सिम्टोमेटिक, माइल्डली सिम्टोमेटिक थे, उनके ऊपर हमने दाग दिए कि भैया इनको बढ़ना नहीं चाहिए, ये बहुत सिवियर नहीं होना चाहिए, जो कि एक बहुत लार्ज नंबर था। सिवियरिटी की बात है, फिर इनमें जो जो भी अब कोविड हो रहा है उसमें सिवियरिटी हमें देखने को नहीं मिल रही है, नंबर वन। नंबर टू जो देखने को मिल रहा है वो है को इन्फेक्शन। को इन्फेक्शन कहते कि हमने कोविड के चलते वैक्सीन्स को बहुत नेग्लेक्ट किया और सालाना जो बच्चों में इन्फ्लुएंजा वैक्सीन लगाते थे वो हमने नहीं लगाए, और उसका नतीजा ये हुआ कि को इन्फेक्शन माने कोविड प्लस इन्फ्लुएंजा के बहुत सारे केसेस अब सामने आ गए हैं।
जी
तो हमारी गुजारिश यही रहेगी सबसे कि अपने सालाना वैक्सीन को ना भूलें, क्योंकि उसको भूलने से आप एक के साथ एक फ्री में लेके आ रहे हैं। तो सब बच्चों के लिए प्रोटेक्शन के हिसाब से सरकार ने भी इतने सारे अच्छे वैक्सीन्स दे रखे हैं। न्यूमोकॉकल वैक्सीन है, मीजल्स वैक्सीन है, आपका डी पी टी वैक्सीन है, सब आपको कोई निमोनिया से, कोई काली खांसी से बचा रहा है, कोई आपको मीजल्स से और उसके बाद आने वाले प्रॉब्लम्स से बचा रहा है, कोई इन्फ्लुएंजा से बचा रहा है। तो अपने रेगुलर वैक्सीन्स की तरफ आप ज़रूर ध्यान दें, उसमें कोई कोताही नहीं होनी चाहिए। तो फिर उसके चलते क्या होगा, ऐसे ही को इन्फेक्शंस होने शुरू करेंगे बच्चों में, फिर दो दो होंगे तो ऑब्वियसली वो बेचारा बच्चा तो पस्त होगा ही। तो ऐसी स्थिति में सबसे आप जो जैसे मीडिया से अवेयरनेस क्रिएट कर रहे हैं, मेरी गुजारिश यही रहेगी कि माँ बाप ज़रूर अपने बच्चों को रेगुलर वैक्सीन्स के लिए ले करके वैक्सीन सेंटर में जाएं और रेगुलर वैक्सीन्स समय से लगवाएं।
जी बिल्कुल जी जी। डॉक्टर रमा श्रीवास्तव, ये बताइए कि हम लोग जब आ, corona की वेव आई तो गर्म पानी भाप गर्म पानी पीना एक नॉर्मल फीचर बन गया था, हर घर में गर्म पानी पी रहे थे, भाप ले रहे थे। ये कितना ज़रूरी है? अभी बीच में फिर जब हम लोग थोड़ा सा लेथार्जिक हुए, थोड़ा ये हुआ कि अब corona लगता है कि चला गया, तो फिर से उसी मोड पे आ गए। तो क्या हम लोग को दोबारा से वो अपनाना चाहिए कि गर्म पानी लें, भाप लें, डेली फीचर में इसको शामिल कर लें?
हाँ बिल्कुल, ये सब इसलिए था कि हमें अपनी बॉडी इम्यूनिटी, जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है, उसे अच्छी स्थिति में लाएं, उसे स्ट्रांग बनाएं। तो इसमें कोई नुकसान नहीं है, बल्कि फ़ायदा ही है कि हम गर्म पानी पिएं, ग्रीन टी पिएं, ये काढ़ा पिएं। काढ़े का ओवरडोज नहीं होना चाहिए क्योंकि उससे गैस्ट्राइटिस वगैरह की भी समस्याएं देखी गई, लेकिन उचित मात्रा में अगर हम ये डेली प्रैक्टिस में लाते हैं तो ये तो हमारे स्वास्थ्य के लिए हितकर होगा। तो ये प्रैक्टिसेस दोबारा से स्टार्ट हो जानी चाहिए क्योंकि बीच में बहुत रिलैक्सेशन हो गया, तो जो बॉडी इम्यूनिटी है उसका लेवल आम जनता में भी लो हुआ है, बच्चों में और सीनियर सिटीजन्स में, और जिनका ऑलरेडी जो डिजीजेस से सफ़र कर रहे हैं, जैसा कि डॉक्टर साहबान ने बताया कि हार्ट डिजीज़ है, ब्लड प्रेशर है, एज़मा है, रिकरेंट इन्फेक्शंस हैं किसी किसी में, कैंसर के पेशेंट्स हैं, डायबिटिक पेशेंट्स हैं, इनको तो एक लाइफस्टाइल चेंजेस के रूप में इसको अपनाना चाहिए। It's not that कि अभी corona के डर से हम ये सब करें और उसके बाद भूल जाएं, क्योंकि बॉडी इम्यूनिटी को स्ट्रांग रखना हमारे लिए जब तक जीवित हैं तब तक आवश्यक है। स्वस्थ रहना हमारा धर्म है, हमारा कर्तव्य है, रहना भी और रखना भी। तो ये प्रैक्टिस सबको करनी चाहिए। विंटर्स में तो ख़ास करके गर्म पानी पीना हमेशा ही अच्छा है, कुछ अदरक का काढ़ा पीना वो अच्छा है, हल्दी दूध पीना वो अच्छा है। ये सब तो लाइफस्टाइल चेंजेस हैं। एक्सरसाइज करना, मॉर्निंग वॉक करना, योगासन करना, स्पेशली लंग्स के जो एक्सरसाइज होते हैं, प्राणायाम करना, ये सब हमेशा ज़रूरी है। और साथ ही साथ अभी corona से बचने के लिए ये निहायत ही ज़रूरी है कि हम कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर दोबारा से प्रैक्टिस में लाएं। हालांकि सरकार ने भी पाबंदियां शुरू कर दी हैं, I M A ने भी एडवाइजरी जारी की है कि जो छह रूल्स हम लोग फॉलो कर रहे थे उसे अवश्य फॉलो करें। और साथ ही साथ इंटरनेशनल ट्रैवलिंग पर रोक लगनी चाहिए। आ, मेरे ख्याल से तो चाइना से आने वाली फ़्लाइट्स बंद होनी चाहिए। जिन कंट्रीज़ से इन्फेक्टेड लोगों के आने की संभावना ज़्यादा है उन पर रोक लगाना चाहिए, या वो आ रहे हैं तो उनको क्वारंटाइन में और जीनोम टेस्टिंग में whatever is right for them वो ज़रूर प्रैक्टिस करना चाहिए। और इसमें तो सरकार ही सक्षम है, क्योंकि पिछली बार भी ये देखा गया था कि फ़्लाइट्स हम लोगों के यहाँ जल्दी बंद नहीं की गई थी और आने वाले लोगों ने हम लोगों के यहाँ दशा बुरी कर दी थी, बुरी तरह संक्रमित हुए थे हम लोग। तो जो सोर्स ऑफ इन्फेक्शन है उसको कंट्रोल करना तो बहुत ही ज़रूरी है, और जो इन्फेक्टेड लोग हैं उनका जो इलाज होना चाहिए, जो क्वारंटाइन होना चाहिए, वो सब पूर्ववत इसका ध्यान रखा जाना चाहिए।
जी।
और जनसाधारण को, प्रत्येक व्यक्ति को ये चाहिए कि खुली हवा में सांस लें, अपना ऑक्सीजन सैचुरेशन वगैरह, अगर किसी को सांस की परेशानी होती है, फीवर होता है, सोर थ्रोट होता है, सांस की परेशानी है, पेशेंट पहले से भी एजमेटिक है अगर, या रेस्पिरेटरी डिजीजेज हैं उसको, तो उसमें अत्यधिक सावधानी चाहिए। पल्स ऑक्सीमीटर घर में रखें लोग, तो इसमें कोई बुराई नहीं है, कम से कम एट हैंड उन्हें इमीडिएट इंफॉर्मेशन तो मिल जाएगी कि उनका पल्स कितना है, उनका एस पी ओ टू कितना है।
जी बिल्कुल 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 जी जी
तो कुछ प्रिकॉशंस लेने में फ़ायदा ही है, इसमें कोई नुकसान नहीं है।
जी बिल्कुल।
तो इसे हमें प्रैक्टिस में लाना चाहिए।
अभिषेक जी, अभिषेक पांडे मेरे साथ जुड़े हुए हैं। अभिषेक पांडे हमारे ब्यूरो चीफ हैं। अभिषेक, ये बताइए कि उत्तर प्रदेश सरकार किस तरह की तैयारी कर रही है और आज शाम भी बैठक थी, उस बैठक में क्या कुछ निकल कर सामने आया, क्या पाबंदियां लगाई गई हैं कि अभी सिर्फ एडवाइजरी तक ही सीमित है? और मनसुख मंडाविया जो हैं स्वास्थ्य मंत्री हैं, उनकी साथ एक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग भी हुई थी जो उत्तर प्रदेश के डिप्टी सी एम ब्रजेश पाठक है उनके साथ, तो क्या कुछ निकल कर सामने आया?
देखिए, अभी भारत में या फिर अगर उत्तर प्रदेश की हम बात करें तो यहाँ पर अभी कोई ऐसी स्थिति नहीं है कि इसको लेकर के पाबंदियां लागू की जाएं, लेकिन इस बात को ज़रूर कहा गया है कि क्लस्टर जोन बनाई जाएंगी। जैसे हमने पिछले बार देखा था कि हर ज़िले को एक यूनिट माना जाएगा और वहाँ पर अगर केसेस बढ़ते पाए जाएंगे, एक अनुपात से ज़्यादा होंगे, तो उस क्षेत्र में पाबंदियाँ लगाएंगी। पहले जैसी स्थिति नहीं होगी कि जहाँ पूरा प्रदेश लॉकडाउन में चला गया था, पूरा देश लॉकडाउन में चला गया था, वैसी स्थितियाँ नहीं आएंगी। मीनवाइल अभी तक जो प्रिकॉशंस हैं उसको फॉलो करने के लिए एडवाइजरी जो आई है उस पर काम करने के लिए कहा गया है। I M A की तरफ से आ गया है, हेल्थ डिपार्टमेंट की तरफ से आ गया है कि अस्पतालों में मास्किंग मैंडेटरी हो गया है, सार्वजनिक स्थानों पर कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर होना चाहिए, कोविड हेल्प डेस्क बनाए जाने चाहिए, स्कूल कॉलेजेस और तमाम ऐसे सार्वजनिक स्थान हैं वहाँ के लिए एडवाइजरी आ चुकी है और उस पर काम करने को कहा गया है। ये प्रैक्टिस में अब आ चुकी है। पाबंदियां जाहिर तौर पर आने वाले वक्त में अगर केसेस बढ़ते हुए पाए जाएंगे तो वो पाबंदियां भी लागू की जाएंगी, पाबंदियां भी लगाई जाएंगी, क्योंकि फेस्टिवल आने वाले वक्त में अगला दस दिन जो है आप देखिएगा, और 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 अगर इसी तरीके से पाबंदियों के हिसाब से जो रिस्ट्रिक्शंस हैं, जो प्रिकॉशंस हैं, अगर चलेंगे हम तो केसेस काबू में रहेंगे। और इसी बात को हेल्थ डिपार्टमेंट इंश्योर कर रहा है कि मैक्सिमम ट्रेसिंग कराई जाए, मैक्सिमम वैक्सीनेशन अभियान को फिर से शुरू किया जाए, यानी वो पहली व्यवस्था, पहले जैसी व्यवस्था जो इससे पहले हम लोगों ने देखी है कुछ वैसी हो, लेकिन इस बार पैनिक नहीं होगा इतना, इस बात को भी कहा जा रहा है।
जी बिल्कुल, जो आज की मीटिंग हुई थी उसमें क्या निकल कर सामने आया?
देखिए, उसमें यही कहा गया कि सभी अस्पतालों में मास्किंग कराई जाए, वैक्सीनेशन जो कि उत्तर प्रदेश सबसे ज्यादा वैक्सीनेशन कराने वाला प्रदेश रहा है, फिर से वैक्सीनेशन के कार्यक्रम शुरू किए जाएं। इसके अलावा जो जो इस रेलवे स्टेशन हैं, एयरपोर्ट्स हैं, वहां पे रैंडम टेस्टिंग की व्यवस्था शुरू करने की बात की गई है। तो अभी इनिशियल स्टेज है, जैसे जैसे अगर केसेस बढ़ने की संभावनाएं ज़्यादा होंगी, केसेस बढ़ते हुए दिखाई देंगे तो पाबंदियां भी आएंगी। इस बात को भी कहा गया है कि आने वाले वक्त में, भविष्य में फौरन से ये इसका पाबंदियां लगाए जाना अभी फिलहाल सरकार के एजेंडे में नहीं है।
जी बिल्कुल, जी बिल्कुल। डॉक्टर साहब, आप सब लोगों से एक लास्ट सवाल मैं पूछ रहा हूं, और सवाल नहीं पूछ रहा हूं, एक मैसेज देने के लिए कह रहा हूं। आ, मैं डॉक्टर गुप्ता से शुरुआत करता हूं। डॉक्टर गुप्ता, पब्लिक को क्या मैसेज देना चाहेंगे, एक शॉर्ट में मैसेज क्या देना चाहेंगे?
देखिए, हम लोग बहुत बेहतर स्थिति में हैं, पैनिक की बात नहीं है, लेकिन जान है तो जहान है। Prevention is better than cure, हम सब जानते हैं। और प्रिवेंशन का फायदा खाली कोविड के लिए नहीं होगा, बाकी और बीमारियों से भी हमें बचाएगा। तो हम सबसे निवेदन करूंगा आपके माध्यम से कि कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर का पालन करें और बूस्टर डोज जरूर लगवाएं। जिन्होंने नहीं लगाई बूस्टर डोज, बूस्टर डोज लगाएं।
जी बिल्कुल। डॉक्टर प्याली
जी, सब बच्चों को कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर सभी माता पिता सिखाएं और उनको स्कूलों में लागू होने के लिए पेरेंट एसोसिएशन जाके इंसिस्ट करे कि ये टीचर्स लोग भी इसको फॉलो करें। स्कूल के समस्त लोग, ड्राइवर से शुरू करके स्कूल बस के पियोन से शुरू करके स्कूल के समस्त स्टाफ इस चीज़ को फॉलो करे सख्ती से और बच्चों को भी फॉलो करने में प्रोत्साहित करें।
जी, डॉक्टर रमा
सबसे ज़रूरी यही है कि लाइफस्टाइल चेंजेस को बनाए रखें, अपनी बॉडी इम्यूनिटी बढ़ाएं। जो वैक्सीनेशन कंप्लीट नहीं हुआ है जिन लोगों का, वो चाहे बूस्टर डोज हो या सेकेंड डोज हो या फर्स्ट डोज हो, उससे जहां भी उपलब्ध हो, जैसे भी उपलब्ध हो, उससे ज़रूर लगवाएं। वैक्सीनेशन बहुत बहुत इम्पॉर्टेंट है और आ, अपने आप को स्वस्थ रखने की सारी कोशिशें करें, जैसा कि सिखाया गया है कोरोना में अप्रोप्रिएट बिहेवियर, वो उसका उसे प्रैक्टिस में लाएं, क्योंकि वो कोरोना के अलावा बहुत सारी अन्य बीमारियों से भी बचाता है।
जी जी, डॉक्टर रजनीश आप क्या कहेंगे?
जी, तीन चीज़ें हैं। कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर हमें रखना ही रखना है, मास्क और social distancing. Second, universal vaccine coverage, जिसको भी जो डोजेज नहीं लगे, सेकंड डोज नहीं लगे तो सेकंड डोज या बूस्टर डोज लगी नहीं लगी तो बूस्टर डोज। और तीसरी चीज़ कि अगर हमें सिम्टम्स आते हैं तो हमें जल्दी आइसोलेट होना है, क्योंकि फेस्टिवल सीज़न है, अभी लोग बहुत मिक्स होंगे ऑफिसेज में, स्कूल्स में, सोशल गैदरिंग्स में, तो अर्ली आइसोलेशन एंड टेस्टिंग सबसे इंपॉर्टेंट रहेगा। फेस्टिवल मनाएं लेकिन ध्यान से मनाएं।
जी बिल्कुल। डॉक्टर रजनीश आपका शुक्रिया, डॉक्टर रमा श्रीवास्तव आपका शुक्रिया, डॉक्टर प्याली भट्टाचार्य आपका शुक्रिया, डॉक्टर डी के गुप्ता जी और अभिषेक पांडे, आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने आज इस चर्चा में भाग लिया, आज इस डिबेट में भाग लिया और बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी दी कि किस तरह से हमको प्रिकॉशन रखना है, किस तरह से हम इस संभावित हमले से, संभावित खतरे से बच सकते हैं। और राहत भरी बात ये भी है कि फोर्थ वेव की जो बात की जा रही है वो ऐसी फोर्थ वेव नहीं आएगी, लेकिन अगर हमने लापरवाही बरती तो खतरा बढ़ सकता है। कुछ पॉइंटर्स डॉक्टर्स ने बताए हैं, उन पॉइंटर्स को ध्यान में रखना है, अपने ख्याल में रखना है, अपने लाइफ स्टाइल में रोज़ जो रूटीन आप करते हैं उसमें बांध लेना है। हमें सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना है, मास्क लगाना है, अगर आप एज ज़्यादा है उनको बूस्टर डोज सबसे पहले उनको लगवानी है ताकि किसी भी संभावित खतरे से हम बच सकें। और दूसरी सबसे बड़ी बात है जो कहा जाता है हर बीमारी के लिए, prevention is better than cure, तो अगर हम प्रिवेंशन रखेंगे तो फिर बीमारी हमारे पास नहीं आएगी, और अगर आती भी है तो अगर जो डॉक्टर्स और जो सरकारों ने अपनी तैयारी कर ली है उनसे वो निपटने में सक्षम है। अभी की ऐसी तैयारियां देखने को मिलती हैं, लेकिन एक बात ज़रूर है, आप सावधान रहें, लापरवाही बिल्कुल ना बरतें और भीड़ भाड़ या गैदरिंग वाली जानो जगह जाने से बचें। अगर बहुत ज़रूरी हो तो पूरे प्रिकॉशन के साथ जाएं। आज के लिए इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त और बने रहिए आप इंडिया न्यूज़ के साथ। नमस्कार।